साथियों, good morning, very very good morning. आज हम जो डिस्कस करने वाले हैं, जो सीनियर टीचर जो का कंपटीशन एग्ज़ाम हुआ था जीके का 2016 वाला जो पेपर था, पेपर फर्स्ट, इसका जो एग्ज़ाम हुआ था 1 मई 2017 को हुआ था। और आंसर की जो आई थी ग्यारह नवंबर, सॉरी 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 ग्यारह सितंबर 2018 को इसकी आंसर की आई थी, ग्यारह सितंबर 2018 को, ठीक है। तो ये सीनियर टीचर जो है उसका एग्ज़ाम हुआ था, तो उसके आंसर के अपन देखने वाले हैं। चलो शुरू करते हैं, फर्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं कि निम्न में से कौन सी पहाड़ियाँ मध्य अरावली श्रेणी में स्थित हैं। इसका उत्तर बताने से पहले आप सभी अगर नए हो मेरे इस चैनल पर तो ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए, आप मुझे सपोर्ट कीजिए और कमेंट भी कीजिए आपकी कोई क्वेरी हो तो, ठीक है, और वीडियो को लाइक भी करें। तो निम्न में से कौन सी पहाड़ियाँ मध्य अरावली की श्रेणी में स्थित है ये आपको बताना है, ठीक है। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा बिल्कुल ऑप्शन नंबर एक, मेरवाड़ा की जो पहाड़ियाँ हैं वो मध्य अरावली में स्थित है, ठीक है। मध्य अरावली में केवल एक ही जिला आता है, आपको याद रखना, अजमेर जिला, ठीक है। ये मध्य अरावली में आता है, ये मेरवाड़ा की जो पहाड़ियाँ अजमेर के अंदर पड़ती है, ये आपको याद रखना है। <clears throat> नेक्स्ट, अरावली के पिता की अपन बात कर ले तो अरावली का जो पिता जो कहलाता है वो अरब सागर कहलाता है, ठीक है। अरब सागर में अभी भी जो अरावली निकलती है अरब सागर से निकलती हुई फिर गुजरात के पालनपुर से होती, सिरोही के खेड़ बर्मा से लेकर खेतड़ी झुंझुनू तक जाती है, फिर दिल्ली के रायसीना पहाड़ी तक जाती है, ये आपको याद रखना। कुल लंबाई छह सौ बानवे, राजस्थान में पाँच सौ पचास, ये भी आपको याद रखना है, ठीक है। और सर्वाधिक ऊंचाई और लंबाई जो है अरावली की, दक्षिणी अरावली की सबसे ज़्यादा लंबाई आपको याद रखना है। <clears throat> नेक्स्ट, राजस्थान में स्थित थार के मरुस्थल में कौन सा बालू का स्तूप का प्रकार नहीं है, ये आपको बताना। कौन सा सैंड ड्यून का प्रकार नहीं है आपको बताना है। पैराबोलिक, तारा, बरखान और गोराउंड। तो देखो पैराबोलिक भी है बिल्कुल, तारा भी है, बरखान भी है, लेकिन गोराउंड का जो संबंध है ना वो पैरा बालू का स्तूप है ही नहीं है, ठीक है। ऑप्शन नंबर चार आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट आगे चलते हैं। और ये बालू का स्तूप क्या होता है, ये दोहरे होते हैं जो हवा के साथ अपनी आकृतियों को बदलते रहते हैं। स्थानीय भाषा में दोहरे कहा जाता है और वैसे बालू का स्तूप यानी सैंड ड्यून्स कहा जाता है, ठीक है, ये आपको याद रखना है। तो नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं, लूनी नदी के प्रदूषण का प्रमुख स्रोत क्या है ये आपको बताना है। तो लूनी नदी का जो प्रमुख प्रमुख स्रोत है प्रदूषण का वो रंगाई और छपाई है भाई। ऑप्शन नंबर एक आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। ऑप्शन नंबर एक आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट आगे चलते हैं, अगला क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा क्या है, भोराट का पठार जिसके मध्य स्थित है वह है। तो भोराट का पठार जो स्थित है वो किसके मध्य स्थित है, कुंभलगढ़ से लेकर गोगुंदा तक है भाई, उदयपुर से मतलब राजसमंद तक फैला हुआ, ठीक है। ये आपको याद रखना, ये भी नदियों का विभाजक करता है, ठीक है।
इसकी जो इसके पश्चिम में निकलती है, इसकी जो पश्चिम में निकलती है वो सारी नदियाँ अपने बंगाल की खाड़ी में चली जाती है। पश्चिम वाली नदी अरब सागर में, पूर्व वाली नदियाँ बंगाल की खाड़ी में चली जाती है। <clears throat> नेक्स्ट, राजस्थान में सर्दी की वर्षा कहलाती है। तो राजस्थान में जो सर्दी की वर्षा कहलाती है वो मावठ कहलाती है भाई, ठीक है। और ये गेहूं की फसल के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण होती है, ठीक है। इसे गोल्डन ड्रॉप्स के नाम से भी जाना जाता है। ये जो भूमध्य सागरीय चक्रवात से आती है पश्चिम विक्षोभ के कारण, ठीक है, ये भी आपको याद रखना है। नेक्स्ट, निम्न में से जिस जिले की सीमा गुजरात से स्पर्श नहीं करती है वह है जालोर, डूंगरपुर, बांसवाड़ा, बाड़मेर और प्रतापगढ़, ठीक है। अगर देखो मैं बात करता हूँ, यह अपना राजस्थान की जो दक्षिणी सीमा है जहाँ गुजरात टच होता है, ये आपको याद रखना, ठीक है। यह आ जाता अपना बांसवाड़ा, यह आ जाता अपना डूंगरपुर, यह आ जाता अपना उदयपुर, ठीक है, यह आ जाता अपना जालोर, डी सॉरी सिरोही, सिरोही के बाद जालोर, जालोर के बाद बाड़मेर। टोटल छः जिले ऐसे हैं जो गुजरात के टच होते हैं, आपको याद रखना, ठीक है। यहाँ से स्टार्ट हो जाता है बांसवाड़ा से, ठीक है। अब देखो ये बांसवाड़ा हो गया आपका, ये डूंगरपुर हो गया, डूंगरपुर के बाद आपका उदयपुर आ जाएगा, उदयपुर के बाद आपका सिरोही आता है, सिरोही के बाद आपका जालोर आता है, जालोर से थोड़ा सा हिस्सा जो कि बाड़मेर का टच होता है। तो इसमें आपको देखो जालोर भी आ गया, डूंगरपुर भी आ गया, बाड़मेर भी आ गया, लेकिन प्रतापगढ़ जो भी कहीं भी नहीं आया, ये आपको याद रखना है, ठीक है। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो प्रतापगढ़ होगा, ठीक है। नेक्स्ट आगे चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। पश्चिमी राजस्थान में पश्चिमी रेतीला मैदान की पूर्वी सीमा निम्न में से कौन सी समवर्खा समवर्षा रेखा बनाती है? तो पश्चिमी राजस्थान में पश्चिमी रेतीला मैदान की पूर्वी सीमा निम्न में से कौन सी समवर्षा रेखा बनाती है? तो इस क्वेश्चन को आरपीएससी ने डिलीट कर दिया गया है, ठीक है। जैसे मैं बता देता हूँ, ये अपना राजस्थान हुआ, पश्चिमी राजस्थान की बात करता हूँ मैं, ठीक है। ये वाली जो होगी रेतीला मैदान और ये वाला जो हो जाता है अर्ध शुष्क हो जाता है। तो जीरो से ट्वेंटी, ये बीस डिग्री होना चाहिए, जीरो से बीस डिग्री की जो रेखा है ना, बीस डिग्री ये बनाती है सीमा। <coughs> बीस डिग्री नहीं सॉरी बीस सेंटीमीटर जो है, बीस सेंटीमीटर वर्षा रेखा जो होती है ना वो बनाती है, इसलिए इस क्वेश्चन को डिलीट कर दिया गया है, ये आपको याद रखना है। नेक्स्ट आगे चलते हैं। भारत के मरुस्थलीकरण और भू अवनयन एटलस इसरो 2007 के अनुसार राजस्थान के मरुस्थलीकरण से प्रभाव क्षेत्र है कितना है, तो ये आपको बताना है। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा बिल्कुल सिक्सटी सेवन परसेंट तक फैल गया मरुस्थलीकरण, आपको याद रखना है, ठीक है। नेक्स्ट आगे चलते हैं। राजस्थान में निम्न में से कौन से जिले में मुख्यतः भीड़ प्रभावित है, ये आपको बताना है, ठीक है। तो नाइन का जो बिल्कुल राइट आंसर आ जाएगा आपका, देखो option number first Kota, Sawai Madhopur और धौलपुर, और शायद करौली, करौली भी आ जाता तो वो भी सही होता। तो ये चार जिले जो है मुख्यतः भीड़ से प्रभावित है, ठीक है। कोटा, सवाई माधोपुर, धौलपुर और करौली, ये आपको याद रखना है।
नेक्स्ट आगे चलते हैं, अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सही युग्म नहीं है, ये आपको बताना। कौन सा युग्म सही नहीं है। काली सिंध की एक तरफ मुख्य नदी, एक तरफ सहायक नदी आपको दी हुई है। तो काली सिंध के सामने निवास, बनास की सागी, माही की चाप, साबरमती की वाकल। तो दस का जो बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा, बनास की नदी जो है सागी सहायक नहीं है, ये सागी नदी जो है बनास की सहायक नदी नहीं है, ठीक है। काली सिंध की निवास है, जो माही की चाप भी हो जाएगी, साबरमती की वाकल भी हो जाएगी, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर टू आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट, निम्नलिखित नदियों में से राजस्थान में कौन सी रुंडित सरिता कहलाती है, यानी रुंडित नदी के नाम से किसे जाना जाता है, ये आपको क्वेश्चन नंबर ग्यारह में बताना है। तो ऑप्शन नंबर तीन आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा, बाण गंगा नदी को रुंडित नदी कहा जाता है। लोग आज नेक्स्ट नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। एक तरफ कथन और कारण आपको दिया हुआ कि चंबल नदी राजस्थान की एकमात्र नित्यवाही नदी है। दूसरा कारण आर, चंबल नदी का जल केवल सिंचाई के उपयोग के लिए लिया जाता है। <clears throat> तो देखो इसका जो ऑप्शन नंबर कथन तो इसका सही है, लेकिन कारण इसका सही नहीं, क्योंकि चंबल नदी का जल केवल सिंचाई के लिए नहीं, भाई विद्युत भी बनाई जाती है, जैसे रावत भाटा में चंबल नदी पे तो बना हुआ वो अपना, तो विद्युत भी बनाई जाती है, उसके लिए सिंचाई भी होता है, पीने के लिए भी इसका यूज़ लिया जाता है। तो इसका सही जो हो जाएगा ए सही है, आर गलत है, ऑप्शन नंबर तीन आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट आगे चलते हैं, अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। निम्न में से राजस्थान में का कौन सा क्षेत्र बालू का स्तूप से मुक्त है, ये आपको बताना है। शेरगढ़ शिव, ओसिया शेरगढ़, बायतू चौहटन और पोखरण फलोदी पोखरण। तो ऑप्शन नंबर चार बिल्कुल राइट आंसर। जो फलोदी और पोखरण वाला जो हिस्सा है ये बालू का स्तूप से मुक्त है या बालू का स्तूप नहीं पाया जाता, ठीक है। नेक्स्ट अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन क्या है, निम्न में से राजस्थान के किस जिले में बांका पट्टी फैली हुई है? तो राजस्थान के बांका पट्टी कहाँ फैली हुई है? बिल्कुल ऑप्शन नंबर दो बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा आपका। ऑप्शन नंबर दो नागौर के अंदर फैली हुई है, ये आपको याद रखना है। नागौर के साथ अजमेर में भी फैली हुई, इसे हॉच बेल्ट भी कहा जाता है, बांका पट्टी भी कहा जाता है, कुबड़ पट्टी के नाम से भी जाना जाता है। आहड़ के विषय में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा कथन असत्य है, ये आपको बताना है। तो पंद्रह का जो बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा, अपन देखते हैं सबसे पहले कि आहड़ के उत्खनन में मानव जीवन के विभिन्न चरणों पर प्रकाश पड़ता है, बिल्कुल सही है। आवासीय भवन की नींव ईंटों से की होती थी और मिट्टी और कच्ची ईंटों से निर्मित भवन उपलब्ध नहीं है। और आहड़वासी दीवारों और नींवों को मजबूत और सौंदर्यकरण बनाने हेतु मिट्टी व क्वार्ट्जाइट के टुकड़े और चिप्स का सम्मिश्रण का प्रयोग करते थे। कितना अच्छा सवाल है, कितनी सारी नॉलेज आपको मिलेगी इस क्वेश्चन से। इसका जो पहले राइट आंसर मैं बता देता हूँ। आवासीय भवनों की जो नींव होती थी वो ईंटों की नहीं होती थी, पत्थरों की होती थी, पहली बात तो। ऑप्शन नंबर टू इसका राइट आंसर होगा।
दूसरा देखो सीखने का क्या क्या मिलेगा इसमें, आहड़ के उत्खनन में मानव जीवन के विभिन्न चरणों पर प्रकाश पड़ता है, बिल्कुल सही है। मिट्टी और कच्ची ईंटों से निर्मित भवन अब उपलब्ध नहीं है, यानी यह मिट्टी और कच्ची ईंटों के भवन उपलब्ध नहीं है। आहड़वासी दीवारों और नींवों को मजबूत और सौंदर्यीकरण बनाने के लिए एक तो मिट्टी में क्वार्ट्ज के टुकड़े और चिप्स के सम्मिश्रण का प्रयोग करते थे। देखो ये बहुत अच्छा है, ये इसे आप अपने नोट्स में ज़रूर ऐड कर ले इस पॉइंट का ना। नेक्स्ट, विराट नगर के प्रथम उत्खनन किसके नेतृत्व में किया गया था ये आपको बताना है। विराट यानी विराट सभ्यता जो अपनी जयपुर वाली है, इसका जो उत्खनन किया गया था किसके नेतृत्व में किया गया सर्वप्रथम ये आपको बताना। तो सोलह का जो अपना राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर एक होगा, ऑप्शन नंबर एक बिल्कुल आपका राइट आंसर हो जाएगा, दयाराम साहनी, ठीक है। नेक्स्ट, निम्नांकित में से किस विदेशी यात्री ने गुज्जर प्रतिहार राजवंश की सैन्य शक्ति एवं समृद्धि का उल्लेख किया है? तो सत्रह का जो अपना राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर टू हो जाएगा भाई, सुलेमान ने किया था। किसने किया था? सुलेमान ने। ऑप्शन नंबर टू आपका राइट आंसर हो जाएगा। अरुणोराज के बारे में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए आप तो, ठीक है। चार कथन दिए हुए, फिर कूट सत्य कूट का चयन करना आपको। अपने राज्यकाल में प्रारंभ में उसे एक गजनवी आक्रमण को खदेड़ दिया। वह मालवा के नरवर्मन को पराजित करने में असफल रहा। उसने चालुक्य नरेश जय सिंह सिद्धराज की पुत्री से विवाह किया और वह अपने ही पुत्र के द्वारा मारा गया था। तो अट्ठारह का जो अपना सही आंसर हो जाएगा, देखो वह अपने काल के प्रारंभ में उसने एक गजनवी आक्रमण को खदेड़ा था, बिल्कुल सही है आपका, बिल्कुल सही है। वह मालवा के नरवर्मन से पराजित करने में असफल रहा था, ये गलत है, सफल रहा था ये, ये गलत हो जाएगा आपका, ठीक है, ये सही नहीं है। और उसने चालुक्य नरेश जय सिंह सिद्धराज की पुत्री से विवाह किया, ये भी आपका सही है, और वह अपने ही पुत्र के हाथों मारा गया। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा एक तीन और चार, एक तीन चार जहाँ लिखा हुआ होगा वही सत्यकूट होगा आपका, एक तीन चार, ऑप्शन नंबर चार में लिखा हुआ आप देख सकते हो एक तीन चार, तो आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर फोर। नेक्स्ट, रणथंभौर की विजय के उपरांत अलाउद्दीन खिलजी ने इस दुर्ग को किसके अधिकार में सौंपा था, ये आपको बताना है। तो उन्नीस का जो अपना राइट आंसर हो जाएगा बिल्कुल ऑप्शन नंबर एक हो जाएगा, वे उलूग खां को सौंपा था। किसको सौंपा था? उलूग खां को सौंपा था। नेक्स्ट, अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। निम्नलिखित में से किस रचना में अमीर खुसरो ने चित्तौड़ पर अलाउद्दीन खिलजी के आक्रमण का वर्णन किया है? तो बीस का जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर एक होगा, खजाइन उल फुतूह, खजाइन उल फुतूह, ठीक है। अमीर खुसरो ने जो वर्णन किया अपने ग्रंथ खजाइन उल फुतूह में किया है, ये भी आपको याद रखना है। नेक्स्ट, किस राजपूत सरदार ने खानवा के युद्ध में राणा सांगा के घायल हो जाने के बाद उनका राज चिन्ह धारण करके युद्ध जारी रखा था? तो इक्कीस का जो अपना राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर टू, जाला अज्जा। किसने जारी रखा था भाई? जो राज चिन्ह धारण किया था बाद में जाला अज्जा ने धारण किया था, ये भी आपको याद रखना है।
नेक्स्ट अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन क्या, निम्नलिखित में से कौन से राजपूत सरदार हल्दीघाटी के युद्ध में राणा प्रताप के पक्ष में लड़े थे? नीचे दिए हुए कूट में सही उत्तर का आपको चयन करना है। तो देखते हैं अपन, देखो राम सिंह तंवर भी लड़े थे, झाला बीदे भी लड़े थे, ठीक है, और रावत कृष्णदास चुंडावत भी लड़े थे, लेकिन अशोक परमार नहीं लड़े थे, ये आपको याद रखना। ऑप्शन नंबर तीन जो है, सॉरी ऑप्शन नंबर चार जो है, ये राणा प्रताप के पक्ष में नहीं लड़े थे। बाकी राम सिंह तंवर और बीदा झाला, रावत कृष्ण चुंडावत, इसका एक दो तीन सही हो जाएगा। ऑप्शन नंबर चार दिख रहा होगा आपका, कूट, कूट नंबर चार जो कि बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा आपका, ठीक है। केवल अशोक परमार नहीं लड़े थे, बाकी इनके पक्ष में ये सभी लड़े थे, ठीक है, ये याद रखना आपको। निम्नलिखित में से किस राजपूत शासक को विजय कटकातु की उपाधि धारण की थी? विजय कटकातु की उपाधि धारण करने वाला जो शासक था वो बिल्कुल महाराणा राज सिंह था भाई, ठीक है। महाराणा राज सिंह का जो कार्यकाल था आप सभी जानते हैं सोलह सौ बावन से सोलह सौ अस्सी के मध्य। नेक्स्ट आगे चलते हैं। पंडित नैनूराम शर्मा का किस प्रजामंडल से संबंध है आपको बताना था। इनका संबंध जो है कोटा प्रजामंडल से। ऑप्शन नंबर चार आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट, संप सभा की स्थापना किसने करी थी? संप सभा की जो स्थापना की थी वो गोविंद गिरी ने करी थी। ऑप्शन नंबर चार आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। कब करी थी? 1883 में करी थी, ये भी आपको याद रखना है। <clears throat> निम्नलिखित में से कौन सा समाचार पत्र 1920 में विजय सिंह पथिक ने वृद्धा से प्रकाशित किया था? तो 26 का जो आपका सही आंसर हो जाएगा वो ऑप्शन नंबर तीन होगा, राजस्थान केसरी, ठीक है। राजस्थान केसरी को 1920 में विजय सिंह पथिक ने वर्धा से प्रकाशित किया था, यह आपको याद रखना है। निम्नलिखित में से डूंगरपुर प्रजामंडल के प्रथम अध्यक्ष कौन थे, ये आपको बताना। बहुत अच्छा सवाल है, बहुत अच्छा सवाल आपको याद रखना होगा, बिल्कुल याद रखना होगा और बार बार याद रखना होगा। भोगीलाल पांड्या। जब आप बार बार याद रख पाओगे तभी एग्जाम में कर पाओगे, इसलिए मैं कहता हूँ इसको आपको याद रखना होगा। तो प्रथम अध्यक्ष जो थे डूंगरपुर प्रजामंडल के वो भोगीलाल पांड्या थे, ये आपको याद रखना है। नेक्स्ट, शंकर राव देव समिति के गठन में धौलपुर व भरतपुर की राज्य जनता की इस बात के लिए राय जानने के लिए किया गया था कि वे राजस्थान अथवा उत्तर प्रदेश किसमें मिलना चाहते हैं। तो इस समिति के अध्यक्ष सहित कितने सदस्य थे ये आपको बताना है। अध्यक्ष सहित कितने सदस्य थे आपको बताना है। तो <clears throat> इसकी मैं बात कर लेता हूँ तो इसके अंदर ऑप्शन नंबर टू आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा भाई। अट्ठाईस का जो आपका सही उत्तर होगा ऑप्शन नंबर टू, तीन सदस्य थे, ठीक है। कितने सदस्य थे भाई? तीन सदस्य थे, वो भी मैं आपको बता देता हूँ कौन कौन से तीन सदस्य थे। तो अट्ठाईस का जो सही आंसर हो जाए, एक तो अपने स्वयं डॉक्टर शंकर राय देव थे, दूसरे आपके प्रभुदयाल थे, तीसरे आपके जो थे वो सिद्धावा थे। कौन थे भाई? सिद्धावा, आर के सिद्धावा। तीन सदस्य थे, आर के सिद्धावा, प्रभुदयाल और शंकर राव देव, ठीक है। तीन सदस्य ही थे, ये आपको याद रखना है, वापस एग्जाम में पूछा जा सकता है।
निम्न कौन सा सुमेलित नहीं है ये आपको बताना है। कौन सा सुमेलित नहीं है आपको बताना। गोगा जी गोगा मेडी, मल्लीनाथ पिचियाक, पापूजी कोड़ू, तेजाजी पर्वतसर। तो पिचियाक का संबंध मल्लीनाथ से ही नहीं, मल्लीनाथ का संबंध तो बाड़मेर से है ना, तलवाड़ा से, तिलवाड़ा से है बाड़मेर के, ठीक है। पिचियाक से कैसे हो सकता है? तो ऑप्शन नंबर टू आपका राइट आंसर हो जाएगा। संत मावजी का जो संबंध है वो डूंगरपुर से है। डूंगरपुर के अंदर भी संत मावजी का जो संबंध है साबला ग्राम से, इनकी मुख्य पीठ भी यही है। और निष्कलंक संप्रदाय के जो संस्थापक है वो भी संत मावजी को माना जाता है। और बेणेश्वर धाम का जो निर्माण करवाया था वो संत मावजी द्वारा ही करवाया गया था। नेक्स्ट, निम्न में से कौन विश्नोई संप्रदाय के संस्थापक था? तो थर्टी वन का जो अपना राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बिल्कुल तीन, जम्बोजी जो है वो विश्नोई संप्रदाय के संस्थापक थे, ये आपको याद रखना है, ठीक है। नेक्स्ट अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन क्या है? किराड़ू का सोमेश्वर मंदिर, आभानेरी के हर्षद माता का मंदिर निम्नलिखित में से कौन सी स्थापत्य शैली के बने हुए ये आपको बताना है। तो थर्टी टू का जो आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर टू, गुज्जर प्रतिहार शैली में बने हुए। कौन सी शैली में बने हुए? गुज्जर प्रतिहार शैली में बने हुए है। नेक्स्ट अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन क्या है? निम्नांकित में से किस दुर्ग को यूनेस्को की विरासत दुर्ग घोषित नहीं किया है? ठीक है, जैसलमेर को किया, आमेर को किया, गागरोन को किया, लेकिन मांडलगढ़ को शामिल नहीं किया, ये आपको याद रखना। 2013 में जो कि राजस्थान के छह किले शामिल किए गए थे, ठीक है। एक रणथंभौर भी था अपना, ठीक है, एक अपना चित्तौड़ भी था, ये भी आपको याद रखना। एक आपका कुंभलगढ़ था, कौन सा था? कुंभलगढ़। ये छह किले थे, आपको याद रखना, ठीक है। जैसलमेर, आमेर, गागरोन, रणथंभौर, चित्तौड़ और कुंभलगढ़, ये आपको याद रखना है। इसकी छोटी सी एक ट्रिक भी आप याद रखें तो गाजर, चीकू, आम, ठीक है, इससे आप अच्छे से याद रख सकते हो। नेक्स्ट, गोपाल उदय हुक्मा जीवन चित्रकला की किस शैली से संबंधित है, ये आपको बताना। बहुत अच्छा सवाल है, वापस से रिपीट हो सकता है। इनका जो संबंध था गोपाल उदय हुक्मा और जीवन का, ये आमेर और जयपुर शैली से संबंधित है। कौन सी? आमेर और जयपुर शैली से। जो आमेर शैली थी ना, उनसे इनका संबंध। ऑप्शन नंबर एक आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। राजस्थान का प्रसिद्ध बेणेश्वर मेला किस माह में लगता है? तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा माघ पूर्णिमा में लगता है। कब लगता है भाई? माघ पूर्णिमा में। ऑप्शन नंबर चार आपका राइट आंसर हो जाएगा। और त्रिवेणी संगम बनता है माही सोम जाखम के त्रिवेणी संगम पर बेणेश्वर का मेला लगता है। जयपुर में तीज की सवारी किस माह में निकाली जाती है? तो थर्टी सिक्स का जो राइट आंसर हो जाएगा श्रावण में निकाली जाती है भाई। कब? सावन में निकाली जाती है तीज की सवारी, ठीक है। नेक्स्ट अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। लांगुरिया नृत्य होते हैं, तो थर्टी सेवन का जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर टू बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा, केला देवी के मंदिर में। लांगुरिया जो नृत्य होता है वो केला देवी के मंदिर में होता है, ठीक है, ये आपको याद रखना है।
निम्न में से किस राजपूत शासक को नए तरंग रचित है? तो 38 का जो राइट आंसर हो जाएगा वो राव बुद्ध सिंह द्वारा, राव बुद्ध सिंह द्वारा रचित है नए तरंग। ये सवाल अभी हाल ही में 2021 के आर एस प्री एग्जाम में भी पूछा गया था, ठीक है। सुमेलित करने में दिया हुआ था, नए तरंग के सामने जो कि सुमेलित नहीं हुआ था, दूसरा कोई शासक लिखा हुआ था, जबकि रियल जो है इनके जो रच-, रचनाकार है वो राव बुद्ध सिंह थे। ये आपको याद रखना, ठीक है। दक्षिणी राजस्थान में भील जनजाति का निम्नलिखित में से कौन सा नृत्य नाटक रूप में किया जाता है? तो 39 का जो अपना राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर 3 बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा, गंवरी नृत्य। कौन सा नृत्य? गंवरी नृत्य, ठीक है। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं, राजस्थान मानव अधिकार आयोग अस्तित्व में कब आया था? तो 40 का जो राइट आंसर हो जाएगा बिल्कुल टू, अट्ठारह जनवरी उन्नीस सौ निन्यानवे को आया था। कब आया भाई? अट्ठारह जनवरी उन्नीस सौ निन्यानवे, अट्ठारह जनवरी उन्नीस सौ निन्यानवे को आया था, अट्ठारह जनवरी उन्नीस सौ निन्यानवे। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं, राजस्थान मानव अधिकार आयोग के अध्यक्ष और सदस्यों की नियुक्ति राज्यपाल की एक समिति की अनुशंसा पर करते हैं, जिसका अध्यक्ष कौन होता है? ये राजस्थान मानव अधिकार आयोग के अध्यक्ष एवं सदस्यों की नियुक्ति राज्यपाल की एक समिति की अनुशंसा पर की जाती है, जिसका अध्यक्ष कौन होता है? तो 41 का जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर 2 मुख्यमंत्री होता है। अब यहाँ से राजस्थान की राज व्यवस्था शुरू होगी, अभी राजस्थान की पॉलिटी के जो क्वेश्चन बने थे वो अपन करने वाले हैं, ठीक है। नेक्स्ट, राजस्थान के राज्यपाल के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार करना आपको, ठीक है। नीचे कथन भी दिए हुए आपको। वे राजस्थान के केंद्रीय विश्वविद्यालय का कुलाधिपति होता है। वे राज्य के किसी भी लाभ के पद को धारण कर सकते हैं। वे इंडियन रेड क्रॉस सोसाइटी के राजस्थान राज्य शाखा के अध्यक्ष हैं। उन्हें संविधान के अंतर्गत कोई स्वविवेकीय शक्ति प्राप्त नहीं है। तो 42 का जो अपना राइट आंसर हो जाएगा बिल्कुल केवल सी वाला जो है ना, केवल सी वाला सही है बस, बाकी सारे गलत है, केवल सी वाला सही है आपका, ठीक है। कौन सा कथन सही है कि Indian Red Cross Society Rajasthan शाखा के अध्यक्ष होते हैं, ठीक है, ये बिल्कुल सही है। केंद्रीय विश्वविद्यालय के जो होते हैं वो अपने राष्ट्रपति होती है, ठीक है। नेक्स्ट अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन क्या है? राजस्थान सचिवालय पुनर्गठन समिति के अध्यक्ष थे। तो 43 का जो अपना राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर 3 होगा मोहन मुखर्जी। कौन थे? मोहन मुखर्जी, बिल्कुल आपको याद रखना है। नेक्स्ट, सूची एक को सूची टू से सुमेलित कीजिए, नीचे दिए कूट का प्रयोग करते हुए सही उत्तर का चयन करना है। एक तरफ आपको सूची दी हुई है और एक तरफ आपको सूची टू दी हुई है जिसमें सचिवालय के रैंक और भूमिका बताई हुई है। तो इसका अपन देखते हैं कौन सा नंबर का क्वेश्चन है। 44 क्वेश्चन है अपना, 44। सबसे पहले शासन सचिव की बात कर ले तो शासन सचिव की जो भूमिका रहती है वो नीति निर्माण की रहती है, आपको याद रखना, ठीक है। नेक्स्ट अपन बात कर लेते हैं अगली, शासन शासन सचिव के बाद परियोजना अधिकारी, परियोजना अधिकारी के जो होता है वो बिल्कुल कार्यक्रम क्रियान्वयन करवाता है, कार्यक्रम कार्यक्रम का क्रियान्वयन करवाता है, कार्यक्रम का क्रियान्वयन करवाता है, ये आपको याद रखना। शासन सचिव का हो गए, ये क्रियान्वयन करवाएगा। और अनुभाग अधिकारी जो होता है, अनुभाग अधिकारी का जो संबंध है वो संपूर्ण पर्यवेक्षण करता है, ठीक है। और सहायक का जो करता है, ये सहायक जो करता है बजट क्रियान्वयन नेतृत्व लिपि के कार्य करता है। तो इसका जो आंसर हो जाएगा दो एक तीन चार, दो एक तीन, सॉरी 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 गलत बता दे। सहायक का जो कार्य होता है वो ये वाला नहीं होता अपना, ये ऑप्शन नंबर फाइव होता है, नैतिक लिपिक कार्य, नैतिक लिपिक कार्य होता है, ठीक है। तो इसका जो सही आंसर है दो एक तीन पाँच, दो ऑप्शन नंबर टू बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा आपका, ठीक है। एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन से पहले राजस्थान राज्य के प्रमुख जाने जाते थे, तो 45 का जो अपना राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर तीन राज प्रमुख के नाम से जाने जाते थे, आपको याद रखना है। नेक्स्ट, राज्य के मुख्य सचिव को अवशिष्ट वसीयतदार कहा जाता है, जिसका अर्थ होता है, तो 46 का जो अर्थ होता है ऑप्शन नंबर एक बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा आपका। वे ऐसे सभी कार्य करता है जो विशिष्ट रूप से किसी सचिव को आवंटित नहीं किए जाते हैं, ठीक है, ये आपको याद रखना है, इसलिए इनको वसीयतदार कहा जाता है। एक तरफ मुख्यमंत्री और एक तरफ आपको कार्यकाल दे दिया गया, ठीक है, तो इसको सुमेलित करना आपको। मोहनलाल सुखाड़िया का जो कार्यकाल है वो कौन सा है, बिल्कुल उन्नीस सौ चौवन से लेकर उन्नीस सौ सत्तावन, फिर उन्नीस सौ अस्सी से उन्नीस सौ इक्यासी। तो मोहनलाल सुखाड़िया का तो है वो तो चार नंबर पे हो जाएगा आपका, ठीक है। फिर अपन बात करते हैं भैरव सिंह शेखावत का उन्नीस सौ सतहत्तर से अस्सी हो जाएगा आपको। बरकतुल्ला खान की बात करते हैं उन्नीस सौ इकहत्तर से उन्नीस सौ तिहत्तर हो जाएगा। जगन्नाथ पहाड़िया की बात करें तो उन्नीस सौ अस्सी से उन्नीस सौ इक्यासी हो जाएगा। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा तीन एक तीन एक, उसके बाद दो और चार, तीन एक दो चार, तीन एक दो चार, ऑप्शन नंबर एक में लिखा हुआ आपका बिल्कुल राइट आंसर आपका हो जाएगा। नेक्स्ट अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन क्या है, राजस्थान में राज्य प्रशासन के विद्युत प्रमुख है। तो 48 का जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर फोर आपका राइट आंसर हो। राज्य का जो राज्यपाल होता है वो विद्युत प्रमुख होता है। नेक्स्ट अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। राज्य का मुख्य सचिव कार्य करता है, तो 49 का जो राइट आंसर हो जाएगा बिल्कुल कैबिनेट के सचिव के रूप में, मुख्यमंत्री के मुख्य सलाहकार के रूप में, सचिवों के मुख्य मुखिया के रूप में, सिविल सेवा के प्रधान के रूप में, राज्य के प्रधान के रूप में। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा बिल्कुल ऑप्शन नंबर एक होगा भाई, ठीक है, ऑप्शन नंबर एक। कैबिनेट सचिव के रूप में भी करता है, मुख्यमंत्री के मुख्य सलाहकार के रूप में भी करता है, सचिवों के मुखिया के रूप में भी करता है, सिविल सेवा के प्रधान के रूप में भी करता है, लेकिन राज्य के प्रधान के रूप में नहीं करता। तो ये वाला नहीं होगा, बाकी ए बी सी डी सारे आपके राइट आंसर हो जाएंगे। नेक्स्ट, नाभिकीय आपूर्तिकर्ता समूह के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथनों पर विचार करना है, फिर कूट दिए हुए उसका सही चयन करना आपको, ठीक है।
तो 50 का मैं बता देता हूँ, केवल ए और बी सही आंसर, ऑप्शन नंबर 3 आपका बिल्कुल राइट आंसर होगा भाई, केवल ए सही है। ये भारत के प्रथम नाभिकीय प्रशिक्षण 1974 में प्रतिक्रिया के फलस्वरूप स्थापित किया गया था और ये नाभिकीय प्रसार की रोकथाम के लिए उस सामग्री और साजो सामान व तकनीक के निर्यात पर नियंत्रण करता है जिसका नाभिकीय हथियारों के निर्माण में उपयोग हो सकता है। ठीक है, ऑप्शन नंबर आपका 3 बिल्कुल राइट आंसर होगा, ये आपको याद रखना है। नेक्स्ट अगले क्वेश्चन पे बढ़ते हैं। भारत शासन अधिनियम 1935 के संबंध में निम्नलिखित में से निम्नलिखित, हम्म, निम्नलिखित कथनों पर विचार करना आपको, ठीक है। तो इसका देखते हैं 51 का। अधिनियम में 110 धाराएं और 12 अनुसूचियां थी। अधिनियम में ऐसे अखिल भारतीय संघ की स्थापना की व्यवस्था की जिसमें प्रांत एवं देशी रियासतें इकाइयों के रूप में सम्मिलित हैं। अधिनियम ने केंद्र व इकाइयों के मध्य शक्तियों का विभाजन में दो सूची, संघ सूची और प्रांतीय सूची में किया था। वे डी अवशेष शक्तियों का गवर्नर जनरल को दी गई थी। जो सही जो कथन हो जाएगा इसका 51 का जो माना बिल्कुल ऑप्शन नंबर 2 माना है, ठीक है। बी और डी जो सही है आपका, बी भी सही है और डी भी सही है, तो ऑप्शन नंबर 2 बिल्कुल आपका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन क्या हमारा, भारत के किस अनुच्छेद में गोवध निषेध राज्य नीति, नीति के निदेशक तत्व का एक भाग है? तो 52 का जो राइट आंसर हो जाएगा अनुच्छेद 48, ऑप्शन नंबर 2 आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। संविधान के 48 अनुच्छेद में गोवध निषेध और राज्य नीति निदेशक तत्व का एक भाग है। भारत की विदेश नीति में पड़ोस पहले की नीति किसने प्रारंभ की थी? तो 53 का जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर 4 नरेंद्र मोदी ने करी थी। किसने करी थी? भी नरेंद्र मोदी ने करी थी, आपको याद रखना, ठीक है। पड़ोस पहले की जो नीति करी थी वो किसने करी थी? नरेंद्र मोदी ने करी थी, ठीक है। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। संविधान की 11वीं अनुसूची इसमें पंचायत संबंधित है, तो पंचायत के कितने कार्य दिए हुए? तो 29 कार्य दिए हुए, आपको याद रखना। 11वीं अनुसूची में पंचायतों के ग्यारह सॉरी उनतीस मद आपको दी हुई है। निम्न में से किस योजना का उद्देश्य लंबित राजस्व अदालती मामलों को निपटाना है? तो 55 का जो आपका राइट आंसर हो जाएगा न्याय आपके द्वार, ऑप्शन नंबर 3 आपका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट, भारत सरकार के पर्यटन मंत्रालय द्वारा स्वदेश दर्शन योजना के अंतर्गत राजस्थान में कृष्णा सर्किट के विकास हेतु 98 करोड़ रुपए की परियोजनाओं को पारित किया है। निम्न में से कौन सा उस परियोजना का हिस्सा नहीं है? तो 56 का जो राइट आंसर हो जाएगा बस ये रतन बिहारी जी का मंदिर बीकानेर वाला, ये संबंध नहीं है। बाकी श्रीनाथ नाथ द्वारा गोविंद देव जी जयपुर और खाटू श्याम सीकर, ये तीनों ही कृष्णा सर्किट से संबंध रखते हैं। फिर यहाँ से करंट अफेयर हो गया आपका, जो कि उस समय का करंट अफेयर है, एक बार देख लेते हैं बस राइट आंसर क्या था। 57 Twenty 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 one अगस्त 2016 में जयपुर आयोजित ब्रिक्स महिला सांसद सम्मेलन का उद्घाटन किसने किया था? तो सुमित्रा महाजन ने किया था। ऑप्शन नंबर एक आपका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट, राजस्थान के राज्यसभा पूर्व सांसद वीपी सिंह किस राज्य के राज्यपाल बनाए गए थे? 58 का जो राइट आंसर हो जाएगा वो पंजाब के बनाए गए थे। कहा के? पंजाब के। नेक्स्ट, अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। 18 जून 2016 को प्रथम बार महिला लड़ाकू विमान पायलटों में भारतीय वायुसेना में शामिल किया गया। इनमें से राजस्थान से कौन है ये आपको बताना। 59 का जो राइट आंसर हो जाएगा मोहना सिंह। कौन है भाई? मोहना सिंह। नेक्स्ट, निम्न में से कौन राज, राजस्थान सरकार में संसदीय सचिव नहीं है? तो 60 का जो राइट आंसर हो जाएगा वो doctor Anant Kumar. Option number चार आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट, राजस्थान राज्य के 3000 मीटर स्टेपल चेंज ओलंपियन और राष्ट्रीय कीर्तिमान एथलीट का नाम है। तो 61 का जो राइट आंसर हो जाएगा वो तीन होगा, श्री गोपाल सैनी, श्री गोपाल सैनी। नेक्स्ट, राजस्थान राज्य के किस अंतर्राष्ट्रीय निशानेबाज को 2016 में अर्जुन पुरस्कार दिया गया? तो 62 का जो राइट आंसर हो ऑप्शन नंबर चार अपूर्वी चंदेला को दिया गया था। किसे? अपूर्वी चंदेला को, ठीक है। नेक्स्ट, अवार्ड जो प्रशिक्षण में उत्कृष्टता हेतु राजस्थान राज्य के खेल प्रशिक्षक को दिया जाता है। तो 63 का जो राइट आंसर है ऑप्शन नंबर टू गुरु वशिष्ठ अवार्ड जो दिया जाता है इनको, कौन सा? गुरु वशिष्ठ अवार्ड दिया जाता है, ठीक है। 2016 में राजस्थान राज्य के द्रोणाचार्य अवार्ड प्राप्त मुक्केबाज मुक्केबाजी प्रशिक्षक का नाम क्या है? तो 64 का जो राइट आंसर है ऑप्शन नंबर तीन सागरमल धायल, सागरमल धायल इसका राइट आंसर हो जाएगा। कृषि वर्ष 2014 और 15 के दौरान राजस्थान में कुल खाद्यान्नों का उत्पादन हुआ था, ये आपको बताना है। तो खाद्यान्नों का जो कुल उत्पादन हुआ था ये आपको बताना है। इसमें देखो मैं आपको बता देता हूँ, इसका जो राइट आंसर था 65 का अपना जो राइट आंसर था बिल्कुल कौन सा ऑप्शन था, ऑप्शन नंबर एक बिल्कुल सही था, एक सौ छियानवे पॉइंट बाईस लाख टन। लेकिन मैं वर्तमान की अगर बात कर लूँ आपके सामने, वर्तमान की अगर मैं बात करूँ तो मैं आपको पूरा डाटा बता देता हूँ कि वर्तमान में देखो 2021-22 के अनुसार कुल खाद्यान्न जो है 225.20 लाख मीट्रिक टन है, 225.20 मैट्रिक लाख टन है, ठीक है, ये आपको याद रखना है। इसमें अगर मैं खरीफ की बात कर लूँ तो चौरासी पॉइंट नब्बे, ये भी आपको याद रखना है, चौरासी पॉइंट नब्बे लाख मीट्रिक टन। और रबी की मैं बात कर लेता हूँ तो एक सौ चालीस पॉइंट तीस मैट्रिक टन, एक सौ चालीस पॉइंट तीस लाख मैट्रिक टन है, ये भी आपको याद रखना है, ठीक है। और इसके अलावा मैं देश में प्रथम बात कर लूँ कि राजस्थान के कौन से फसलों में बाजरे में प्रथम स्थान पर है। बाजरे का जो कुल उत्पादन होता है वो पैंतालीस पॉइंट छप्पन होता है। राई सरसों में प्रथम स्थान है, पोषक अनाज में प्रथम स्थान, कुल तिलहन में प्रथम स्थान है, दलहन में प्रथम स्थान है, चना में प्रथम स्थान है, मूंगफली में प्रथम स्थान है, सोयाबीन में भी प्रथम है और गवार में भी प्रथम स्थान है, ये आपको याद रखना है।
नेक्स्ट, 19वीं पशु गणना के अनुसार राजस्थान में भेड़ों की संख्या 2007 और 12 के मध्य कमी हुई थी, तो कितनी कमी हुई थी आपको बताना है, ठीक है। तो अपन देख लेते हैं कितनी कमी हुई थी। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा बिल्कुल 66 का जो राइट आंसर हो जाएगा अपना ऑप्शन नंबर 3 होगा, अट्ठारह पॉइंट छियासी प्रतिशत। कितनी भी? अट्ठारह पॉइंट छियासी प्रतिशत। लेकिन अगर वर्तमान की बात कर ली जाए कि वर्तमान के अंदर जो कि भेड़ों की सबसे पहले तो भाई 2019 के अनुसार जो पशुओं में कमी आई थी ना, वो कितनी आई थी, ये सवाल आपसे पूछा जा सकता है। तो 1.66 आई थी, ये आपको याद रखना है, ठीक है, ठीक है। पहले कितनी थी? पहले थी भाई पाँच पॉइंट सतहत्तर करोड़ और अब कितनी होगी भाई? पाँच पॉइंट अड़सठ करोड़, ठीक है, वन पॉइंट सिक्स सिक्स। और पशुओं में ऑल ओवर बात करें तो भारत में राजस्थान दूसरे स्थान पर, पहले स्थान पर उत्तर प्रदेश है, ठीक है, पहले स्थान पर उत्तर प्रदेश है, ये भी आपको याद रखना। दूसरे स्थान पर राजस्थान का नाम आता है, ठीक है, पशुओं में। इसके अलावा अपन बात कर ले तो सबसे ज़्यादा जो वृद्धि हुई थी वो भैंसों में हुई थी। सबसे ज़्यादा जो वृद्धि हुई थी वो भैंसों में हुई थी, ठीक है, सबसे ज़्यादा जो वृद्धि हुई थी वो भैंसों में हुई थी, ठीक है। भैंसों में कितनी वृद्धि हुई थी? भैंसों में जो वृद्धि हुई थी पाँच पॉइंट तिरपन प्रतिशत की वृद्धि हुई थी। और वर्तमान में जो भेड़ की कमी हुई थी, ठीक है, बीसवीं पशु जनगणना के अनुसार तो बारह पॉइंट पचानवे, ये आपको याद रखना है, नया आंकड़ा है, ठीक है, बारह पॉइंट पचानवे प्रतिशत कमी हुई थी। कितनी भी? बारह पॉइंट पचानवे प्रतिशत कमी हुई थी, ये आपको याद रखना है। कुल भेड़ें कितनी थी? तो कुल भेड़ें जो थी 2012 में तो 9.1 मिलियन थी, जबकि 2019 में 7.9 मिलियन थी। और पूरे विश्व, पूरे भारत में अगर भेड़ों के मामले में राजस्थान का जो रैंक है वो फोर्थ रैंक है, ये भी आपको याद रखना है, ठीक है। कौन सा रैंक है? फोर्थ रैंक है। नेक्स्ट, ऑपरेशन फ्लड का संबंध है, तो 67 का अपना बात कर लेते हैं, क्वेश्चन नंबर 67 का ऑपरेशन फ्लड का जो संबंध है वो कौन सी क्रांति से, ये आपको बताना। तो ऑपरेशन फ्लड का जो संबंध है वो बिल्कुल श्वेत क्रांति से है। ऑप्शन नंबर 2 आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट, अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। केंद्रीय ऊन विकास बोर्ड स्थित है, तो 68 का जो अपना राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर 1 होगा भाई, जोधपुर में स्थित है। केंद्रीय ऊन विकास बोर्ड का स्थित है जोधपुर में। नेक्स्ट, अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना के अंतर्गत वाणिज्यिक और उद्यान की फसल का प्रीमियम दर कौन कितना है, तो ये आपको बताना। तो 69 का जो राइट आंसर हो जाएगा बिल्कुल ऑप्शन नंबर 3, 5%। कितना भाई? पाँच प्रतिशत, पाँच प्रतिशत। नेक्स्ट आगे चलते हैं, फिर ये आपके साइकोलॉजी, बुद्धि लब्धि वगैरह का सवाल आ गए। इसके बाद अपन 90 में फिर थोड़ा इंडिया जी के वर्ल्ड जी के पूछा गया तो वो भी मैं आपको कंप्लीट करवा देता हूँ, ठीक है। ये आ गया अपने यहाँ से, ज़्यादा नहीं है, अब आपका 10 एक क्वेश्चन बाकी बचे हैं, बस 100 क्वेश्चन पूछे गए थे टोटल इसमें, ठीक है। यहाँ से स्टार्ट है, ठीक है, यहाँ से स्टार्ट है आपका। निम्न में से ऑस्ट्रेलिया का जो सर्वोच्च पर्वत शिखर है ना वो कौन सा है, ये आपको बताना है। तो ऑस्ट्रेलिया का जो सबसे ऊंचा शिखर है वो बिल्कुल माउंट कोसियोस्को है, माउंट कोसियोस्को। ऑप्शन नंबर 2 बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा आपका, ठीक है। नेक्स्ट अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। पृथ्वी दिवस जिस दिन मनाया जाता है वह है, तो पृथ्वी दिवस कब मनाया जाता है? आप सभी जानते हैं कि 22 अप्रैल को पृथ्वी दिवस मनाया जाता है। 22 अप्रैल को पृथ्वी दिवस मनाया जाता है, 5 जून को पर्यावरण दिवस मनाया जाता है, ये भी आपको याद रखना है।
दक्षिण से पश्चिम में चलने वाली जो स्थायी पवनें होती है, तो इसका 92 का जो राइट आंसर हो जाएगा उत्तरी गोलार्ध में पछुआ पवनें होती है। कौन सी? उत्तरी गोलार्ध की पछुआ पवनें, ये आपको याद रखना है, ठीक है। नेक्स्ट, मलक्का जल डमरू अलग करता है, तो किसे अलग करता है? तो मलक्का जो जल डमरू अलग करता है वो मलेशिया और सुमात्रा को करता है। मलक्का जल डमरू जो अलग करता है मलेशिया और सुमात्रा को अलग करता है, मलेशिया और सुमात्रा को, ठीक है। कौन सा सुमेलित नहीं है? एक तरफ आपको नदी दे दी गई, एक तरफ सहायक नदी देगी, वो वर्ल्ड वाली नदी आ गई, ठीक है। मिसिसिपी, ओहियो, अमेजन, मैरो और मरे, डार्लिंग और हांगे मीन। तो 94 का जो राइट आंसर है हांगे की मीन नहीं है, बाकी सारे सही है, आपको याद रखना, ठीक है। मिसिसिपी की सहायक नदी ओहियो, अमेजन की मडेइरा और मरे की डार्लिंग है, ठीक है। नेक्स्ट अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अगला क्वेश्चन क्या है? भारत का अक्षांशीय और देशांतरीय विस्तार है, तो 95 बहुत अच्छा क्वेश्चन, ये तो सभी को याद होता है लगभग लगभग। इसका ऑप्शन नंबर 2 आपका राइट आंसर हो जाएगा। 8 डिग्री 4 मिनट उत्तरी, उत्तरी अक्षांश से 37 डिग्री 6 मिनट उत्तरी अक्षांश वे 68 डिग्री 7 मिनट पूर्वी देशांतर से 97 डिग्री 25 मिनट पूर्वी देशांतर। ऑप्शन नंबर 2 आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट, निम्न में से कौन सी प्रायद्वीपीय भारत की सर्वोच्च चोटी है, ये आपको बताना है। सर्वोच्च चोटी कौन सी है? तो 96 का जो आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर 1 अनाईमुड़ी। ऑप्शन नंबर 1 अनाईमुड़ी जो कि आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। उत्तर पूर्वी शीत मानसूनी पवनें किस तट के सहारे वर्षा करती है? तो 97 का जो आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा वो ऑप्शन नंबर 4 होगा भाई, कोरोमंडल तट पर। कौन से तट पर? कोरोमंडल तट पर, कोरोमंडल तट पर बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट, डियागो गार्सियो द्वीप जहाँ स्थित वह है, तो 98 का जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर 3 हिंद महासागर में। कहाँ भाई? हिंद महासागर, ऑप्शन नंबर 3 आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन की बात करते हैं। अगला क्वेश्चन क्या है? गंगा की सहायक नदी नहीं है, तो 99 का जो सही आंसर हो जाएगा वो मानस है। गंगा की जो सहायक नदी नहीं वो मानस है, ठीक है। ऑप्शन नंबर 2 आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। चूलिया जलप्रपात किस नदी पे स्थित है? तो 100 का जो राइट आंसर हो जाएगा चूलिया जलप्रपात चंबल नदी पे स्थित है। कौन सी नदी पे स्थित है? चंबल नदी पे स्थित है, ठीक है। अब आज के सवाल यही खत्म हो गया, अपने 100 क्वेश्चन थे टोटल जो मैं आपको कंप्लीट करवा चुका हूँ, ठीक है। तो आज के सेशन को यही समाप्त करते हैं। इससे पहले आप नए हो तो मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा और कमेंट ज़रूर करना आप, ठीक है। अगर आप क्लास में कुछ चेंजेस चाहते हो कि कैसे पढ़ाया जाए तो आप अपने जो विचार है वो कमेंट बॉक्स में प्रस्तुत कर सकते हो।